छतरपुर के हरपालपुर में बन रहे निर्माडा धीन पाइपास की विरोध में ग्रामिर धरने पर बैठ गए उनका आरोप है कि पाइपास बनने से गाउं में यातायाद बढ़ेगा जिससे दुरगटना होंगी भीचरगर में चिल्चिलाती धूप एओम लू के बीच ग्रामिर अपने मांग को लेकर खुले आसमान के नीचे टेंट लगा कर धरने पर बैठे सूचना मिलने के बाद नायप्ते सिल्दार नौगाउं जनपर पंचैल सीओ एनेच एसज़ी ओपी उपियंत्री पीड़ी एसज़ी ओपी सहीत अन्ने अधिकारी धरना स्थाल पर पहुँचे उन्होंने ग्रामिडो की मांग सुनी उन्होंने ग्रामिडो को बताया कि बाइपास निर्माड में अंडर पास या फ्लाइ ओवर नहीं है लेकिन ग्रामिडो की मांग उनकी परसानी को देखते हुए उच अधिकारियों को अवगत करा कर अंडर पास या फ्लाइ ओवर निर बार पाद नहीं है ना उनको था उनसे बाद है व wrong लेकरन का रान क्या है हम लोगों को चईए शाहां से इस रोड से जो है और 5 गाउं लगे हुए 5 गाउं की बच्चे आदे मैंreyण क्या है कि घाउंत कि जाति हैं दो इसकूल है कि अगलानं के बच्चे से जाते हैं बड़े जाते हैं आठमी किलास तक है टो क्या चोटे-चोटे बच्छे उनके माघ परड़े उनको छोड़ने नहीं चाह भी किसान है कि कोई गाली से भेजेगा नहीं अगर एक बार अपन लेके चले जाएं दो उसके लिए देखो कोई जुम्यदार बाद में कोई नहीं आएगा के सांत रहो हो गतरत का काम बाद require का कम ऐस अपन लोगों के पास पूरे गाउं के पास नहीं एलादरा निकलते हैं रावत पुरा के निकलते हैं चौका मरूरी के और यहां से बाइपास मेले रोड नकर रहा है उसकी लिए फिलाई ओबर देदो हमागों के लिए आंगे कोई घटना ना घटी इसलिए हम लोग मांग कर रहे हैं और अगर फिलाई ओबर नहीं दे रहे हो जब तक मंझूरी नहीं होगी यहां से टेंट लगा टेंट नहीं हट कानून के दारे में हम लोग काम करेंगे हम लोग यहां से नहीं हटेंगे सरकार कोई भी आए यहां पर लिक देदे कहां फिलाई अबर बनेगा हम लोग उस देने निकाल लेंगे इनसे बात की गई, उने से पूछा गया कि ये कि बात को लेकर यहां पर दर्णा परशन करता है, इन्हों ने बसाई कि यहां पर जो बाइपार्स बन रहा है हालपूर्टा, नैशनल हाईवे से जोड़ा हुआ, उसमें ये ओवर ब्रेज चाहते हैं, उसके लिए ये लिए लि आपकी जो जमांड है, वो जैनून है, इसकूल पार्ट में है, बत्तोरी स्रक्षा ची लक्षा सी जो आप मांग कर रहे हैं, इसके लिए हम जो उसे विगा प्रियास करेंगे,